नवश्कार में उप्रिया आज है 22 नवंबर चले जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को BPSC बिहार मोटर या निरिक्षक भरती परिक्षा 17 दिसंबर से लोग सिवा आयोग ने मोटर वहिकल इंस्पेक्टर के पदो पर भरती के लिए होने वाली लिखित परिक्षा का शेडियूल जारी कर दिया है परिक्षा का शेडियूल और परिक्षा समंधी नोटिस आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड भी कर दिया गया है वहीं कैंडिडेट्स जुन्होंने BPSC, मोटर या निरिक्षक भरती परिक्षा के लिए और नाइन आवेदन किये थे वो अब इस परिक्षा का पूरा शेडियूल जाकर के आधिकारिक वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं अब इस परिक्षा के लावा कैंडिडेट्स जाहे तो आयोक क्या धिकारिक वेबसाइट पर भी जाकर के आसानी से देख सकते हैं ओफिसर परिक्षा शेडियूल के मुताविक 17 दिसंबर को पहली पारी में सामाने अधेयन प्रथम परश्ण पत्रों और दूसरी पाली में मोटर वहां नियामावाली एवं अधिनियम तीसरे पत्र की परिक्षा होगी जबकि 18 दिसम्बर 2020 को पहली पाली में आटो मोबाईल यांत्रिक अभियंत्रन दूइत्ती अप्रश्ण पत्र की परिक्षा होगी उगते सूरे को अर्ग देने के साथ ही चारदेवसी चछट व्रत का हुआ समापन उगते सूरच को अर्ग देने के साथ ही चारदेवसी चछट का समापन बीते दिन हो गया है आपको बता दे गुरुवार की रातरी व्रतियों द्वारा खरणा के पश्चात भूमी पर रातरी विश्चराम किया गया इसकी बाद अगले दिन यानि की शुक्रवार को सभी व्रति निर्जला रही जिसकी बाद परिवार के सभी सदस्यों के साथ व्रति अपने अपने गाउं कस्वा महले के नजदी की चछट घाट पर पहुची और अस्ताचल गामी सूरे को अरगदी आपको बता दे कि कैमूर जिले के प्रखंड मुख्याले भगवानपुर, रामपुर, चैनपुर, दुर्गावधी, मोहनिया, कुद्रा, रामगड के अलावा कई प्रखंडों के साथ अन्य ग्रामिन इलाकों में छट पर्व को ले क करके लोगों की भारी उच्साह देखने को मिली, हालाकि कोरोना के कार निजबार कई लोग घर पर ही छट करते नजर आए आज बिहारी परटन सल में हम बात करेंगे सासाराम की एतिहासिक दूप से बिहार का रोहतास जिला पुर्व मौरे काल में छटी श्रताब्दी ईसापुर्व से पाचवी श्रताब्दी ईसापुर्व तक मध्य समराजव का हिस्सा था यहां समराट अशो का छोटा सा शिलालेख है जो यह बताता है कि स्थान पर मौरे का साशन था महीं सासाराम रहतास परेटन का मुख्य आकरशन है उनमें सबसे पहला नाम आता है रहतास गड किले का जो अकेला एक उत्कृष्ट नमूना है और मुगलकाल की वास्तुकला के बारे में बताता है रहतास में बहुत कम मंदिर है और एक चाचा फगु मल साहिब जी का गुरुद्वारा है जो एक पवित्र स्थान माना जाता है बिहार में कोरोना प्रभावितों की संख्या में गिरावट देखने को मिर रही है स्वास्त वभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 गंटे में जारी किये गए आंकडों के नुसार बिहार में कोल मिलाकर 278 नए मामलों की पुष्टी की गई है जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर 2,3,247 पर पहुँच गई है बहीं प्रभावित जिलो की संख्या की बात करें तो राजधानी पटना में कुल मिलाकर 109 मामले सामने आए हैं बहीं मुझफरपुर में 17 मामले सामने आए हैं भारतिय सेना ने चैन प्रक्रिया में किया बड़ा बदलाव भारतिय सेना ने अब बहाली प्रक्रिया में बड़ा बदलाव किया है जिसके तहर पुरुष उमिद्वारों को बड़ी रहात मिली है सेना में अधिकारियों की बहाली के तर्च पर ही सैनिकों के चैन का पैमाना भी तै किया गया है मिली जानकारी के नुसार लंबाई के नुसार वजन का पैमाना तै किया गया है लंबाई के नुसार वजन के पैमाने में बताफ किया गया है इसके साथ ही नए पैमाने पर चैन प्रक्रियाश शुरू की गई है इसके साथ ही उमिद्वारों को कम से कम 170 सेंटीमीटर लंबाई का होना जरूरी है जुनका नियुनतम वजन 50 किलोग्राम से बढ़ा कर अब 52 किलोग्राम रखा गया है इसमें 17 से 20 साल की आयोवाले अभेर्थियों का अधिकतम वजन 63.6 किलोग्राम और 20 वर्ष ते अधिक आयोवाले अभेर्थियों का वजन 66.5 किलोग्राम होना जरूरी है छट पूजा खत्म होने के बाद भी यात्रियों को मिलेगी ट्रेनों के सुविधा लोकास्था का महापर्व छट अब खत्म हो गया है जिसके बाद जो लोग बाहर से अपने घर छट पर मनाने आये हैं उन्हें अब वापस जाने के लिए किसी भी तरे की परिशानी उठाने की कोई जरूरत नहीं है मिली जानकारी के दुसा रेलवे ने यात्रों के सुविधाओं को ध्यान में रखते वे फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन को चलाने का निर्णे लिया है रेलवे ने इस बाबत 22 नवंबर से 30 नवंबर तक पूर्व से चल रही विश्रेश ट्रेनों के अतरिक्त छट पूजा स्पेशल ट्रेन चलाने का एलान किया है रेलवे ने छट पूजा ट्रेनों के लिए सारी तैयार यांपूरी कर ली है ट्रेन संख्या 05269 मुजफरपूर से एहमदाबाद 26 नवंबर को और ट्रेन संख्या 052700 रविवार 29 नवंबर तक चलाई जाएंगी हदोनों ट्रेने 15269 और 152700 के समय सारनी के अनुसार चलेंगी इसके साथ ही रेलवे ने अन्य ट्रेनों की पूरी सूची भी जारी कर दी है हर जिले के आसपास खोला जाएगा बड़ा सेक्षिनिक संस्थान बिहार में सिक्षा विवस्ता को मजबूत करने की पहल तेज हुई है जिसके तहत आने वाले सालों में विद्यार्थियों को उच्च सिक्षा के लिए घर छोड़ कर दूर जाने की जरूरत नहीं होगी से करवाई जा सकती है यह संस्थान सारवजनिक और नीजी दोनों ही छेतर में हो सकते हैं नई सिक्षा नीती के क्रियानव्यन के लिए सरकार की तरफ से बढ़ाय जा रहे कदम केंद्र सरकार से नई सिक्षा नीती के क्रियानव्यन पर दिये गए और लोगों को मौसम में बदलाव भी साफ न जरार है सुबह सवेरे ठढ़ सबसे ज़्यादा महसूस की जाती है इसके साथ ही रात में भी मौसम में ठढ़ महसूस किये जा सकते हैं बिहार की राजधानी पटना में आसमान में बादल चाहे रहने की वज़े से तापमान में ज्यादा गिरावट नहीं रिकॉर्ड की गई है मगर मौसम वैग्यानिकों की माने तो 14 शेहरों के लिस्ट में सबसे कम नियूंतम तापमान 14 डिग्री सेंटीग्रेट देहरी में रिकॉर्ड किया गया है इसके साथ ही 24 से 48 घंटे में तापमान में थोड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है उसकी बाद पश्रिम विभोक्ष आने के आसार है जिसकी वज़े से नियूंतम तापमान में कमी देखने को मिलेगी चटपूजा के दारान कई लोगों की गई जान, बिहार के कई जिलों में चटपूजा के दारान अलग-अलग जगहों पर कई लोगों की जान चलिगई है सुपॉल जुले में छट पूजा के लिए घाट पर जा रहे है दो सगे भाईयों की जान चली गई वहीं एक परिवार के दो लोगों की जान भी बीते दिन चली गई है इसके साथ ही वेगु सराय में दो अलग-अलग जग है पर डूबने के कारण कई लोगों के जान जाने की खबर भी सामने आई है इसके साथ ही वहशाली के विद्यूत और रागुपुर में छट पूजा के दोरान नहाने के दोरान दो यूवक नदी में डूब गए है इता ही नहीं समस्तिपूर के दलसिंग सराय के कौन यला पोखर में छट पूजा के दौरान नाफ पलट कई जिसमें एक यूवकी जान चली गई थी आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे प्रणिती रोय प्रकाश की प्रणिती रोय प्रकाश एक भारतिय मॉडल और अभिनेतरी है जिन्होंने कई मॉडलिंग शो में भी अपना परचम लह रहा है इंडियान्स नेक्स टॉप मॉडल में उन्होंने अपना कीरिती मांस थापित किया था मॉडलिंग की दुनिया में अलग-अलग मंचों पर बिहार का नाम रोक्षन करने वाली प्रणिती राय प्रकाश का जन्में 20 सितंबर 1994 को राजधानी पट्टा में हुआ था तेजस्वी आदव ने 19 लाख नौकरी को लेकर मांगा जवाब बिहार विधान सभाचुनाव में रोजगार एहम बुद्दा देखने को मिला था वाही रोजगार के मुद्दे पर जहां राजध ने 10 लाख नौकरी देने का वादा किया था वाही एंडिये ने 19 लाख नौकरी देने की बात कही थी जुसके बाद तेजस्वी यादव ने अब 19 लाख नौकरी को लेकर सरकार से जवाब मांगा है जुसके तहत उन्होंने ट्वीट जारी करते वे कहा कि माननिय मुख्यमंत्री जी 19 लाख नौकरी सिक्षकों के लिए समान काम, समान वेतन, क्रिशी, रिण माफी, बिजली दर कम करना, पुरानी पेंशन, लागू करना, समविधा कर्मी सिक्षा पर बजट का 22 फीसीदी खर्च करने और उद्योग लगाने, सूपर स्पेशालिटी अस्पतार बनाने जैसे जन सरकारी मुद्व पर विमर्श क्यों नहीं करते जदियों ने तेजस्वी आदव को जनादेश का मातम नहीं मनाने की दी सलाह, बिहार विधान सभाचनाफ परड़ाम आने के बावजूद विपक्ष और सरकार के लखा है, हम ना गलत करते हैं और ना ही किसी को फसाते हैं, आश्चरी की बात ये है कि तेजस्वी आदव बोल रहे हैं, वो लंबे समय तक विपक्ष के नेता रहे हैं, उनको अधिकार नहीं है, सवाल पूछने का, उन पर तो खुद अनेक आरोप है, क्या उन्होंने पुराने भवन का अवशेश बांका जुले के अमरपूर प्रखंड के अंतरगत भादरिया गाउं के पास चांदन नदी में लगभग 50 फीट की दूरी पर पुराने भवनों की तरह के अवशेश को पाए गया है, सानिय लोगों की माने तो भवनों की अवशेश काफी पु पथर को देख करके इसे थापकर बनाई गया है और इसमें हाथ का इस्तवाल किया गया है और इसे धान के डंधल में पकाए गया है, हाला कि उन्हों ने कहा है कि कुछ दूरों में अमरपूरा पर इसकी जाच ज़रूर होगी और तब कुछ बताय जा सकता है बिहार चुनाव की परिणाम के बाद भाजपा का शिरू हुआ मिश्वन बिहार में विधानसभा का चुनाव खत्म हो चुका है नितीश कुमार की अगवाई वाली एंडिये सरकार का अगठन बिहार में हो गया है जिसके बाद पश्रिम बंगाल समेत देश के पाच राज़ियों में विधानसभा चुनाव का योजन करवाय जान है जिसमें पश्रिम बंगाल, असम, केरल, तमिलनाडू और केंद्र साफ्ट प्रिदेश पुढडु जेरी शामिल है इन पाच राज़ियों में से कॉंग्रिस और भाज़ियों में सरकार है वहीं बंगाल में त्रिनमुल कॉंग्रिस तो केरल में लेफ्ट दल काबिस है भाज़ियों हर हाल में इन पाच राज़ियों में अपनी सरकार बनाना चाहती है जिसके लिए भाजपा के रास्ट्रिय अध्यक्स, जेपी नड़ा और ग्रिमत्री अमितुषा ने रणनीती तियार कर लिए वहीं कारे करताओं को भी कह दिया है तैयार रहिए बड़ा उलट फेर होने वाला है बिहार वधान सबाचुनाव में जीत से उत्साहित है OVC बिहार वधान सबाचुनाव में AIMIM को पाच सीटों पर मिली जीत से असुब दीन OVC काफी ज्यादा उत्साहित तंजरार है इसके साथी पूरे बिहार में पार्टी का विस्तार करने साथी जुलास्तर पर संगठन खड़ा करने का फैसला कर चुके हैं इसके बारे में OVC ने AIMIM के प्रदेश पुदाधिकारी को निर्देश ज्यारी किया था आपको बता दे सभी 38 जिलों में संगठनात्मक धाचा खड़ा करने का निर्देश AIMIM के एक प्रानती है प्रदाधिकारी के मुताविक पार्टी प्रमुख OVC की तरफ से बिहार में सभी 38 जिलों में संगठनात्मक धाचा खड़ा करने का निर्देश दिया है नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने नितीश क्याबिनेट पर साधा निशाना नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने एक बार फिर से नितीश कुमार और उनकी पूरी टीम पर निशाना साधा है जिसके तहत उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से नितीश क्याबिनेट पर निशाना साधते वे कहा हाला कि इस से पहले भी तेजस्वी आदव ने नितीश कैबिनेट पर सवाल उठा हैं जहां उन्होंने विधायक मेवाला चौधरी के मामले में सरकार पर खूब निशाना साधा है चनाव आयोक से जद्यू ने की खास मांग विहार वधान सभा चनाव के परणाम आ चुके हैं मगर राजुनीती अभी भी लगातार जारी है आपको बता दे चुनाव के दोरान ही जद्यू लगातार तेजस्वी आदव और तेश्प्रताप यादव की तरफ से आयो को गलत हल्फ नामा पेश करने की बात कहते आई है वही अब एक वार्फिर से जद्यू इस मुद्धे को उठाने में जुट गई है तेजस्वी की राज़त में बदल गया बहुत कुछ बिहार के मुखे वपक्षी पार्टी रास्ट्रे जनतादल में बदलाव देखने को मिर रहा है जिसमें तेजस्वी आदव के दोर की ज्छलक साफ नजर आ रही है पार्टी ने इस बार लालू यादव को ना सिर्फ अपने पोस्टर से हटा दिया है बलकि पार्टी चुलाने के तरीकों में भी बदलाव किया है तेजस्वी की आक्रमक्ता और अनुसाशन को लेकर सक्त रवये ने पार्टी को एक नयात्ते वर दे दिया है जिसके तहत लालू यादव को परदे के पीछे कर दिया गया है और तेजस्वी यादव के कंधे पर जिम्मदारी देकर सामने किया गया है हालाकि तेजस्वी पार्टी विरोधी गर्टी विदियो में लिप्त नेताओं पर भी सकती दिखाने वाले है जो की लालो प्रसाद यादव करने में थोड़े से पीछो नजर आते थे वहीं अनुसाफशन पर भी पूरा ध्यान दिया जा रहा है कोरोना काल में नौकरी गवाने वालों के लिए केंदर सरकार उठा सकती है एहम कदम COVID-19 के माहौल में मार्च से लेकर सितंबर के दौरान 40 लाख लोगों को अपनी नौकरी का बानी पड़ी थी बीते दिन EPFO की तरफ से रिलीज किये गए पैरोल डेटा के मताबिक साथ महीनों में लगभग 49 लाख करमचारियों ने उन कंपनियों को छोड़ा है जो PF में योगदान करती है अब सरकार ने इन लोगों को नौकरियां देने के लिए कंपनियों को प्रोच साहित करने के मकसद से आत्म निर्भर भारत रोजगार योशा को शुरू करने का फैसला लिया है स्कीम के तहट सरकार को ऑक्टूबर 2020 से लेकर जून 2021 सक इन करमचारियों को न्यूकती देने वाली कंपनियों को सरकार की पीठ योगदान में पूरी तरह से सबसिरी देगी भारत के इतिहास में आज की तारीक के कारणों से दर्ज भारत के इतिहास में आज की तारीक का अपना ही ये खास महत्व है भारत और पाकिस्तान के 1971 में एक दूसरी की हवाई सीमाओ का उलंगन किया था भारत की डाइना हेडेन ने 1997 में विश्वे सुन्दरी बनी थी, प्रख्यात कवी कुमर नारायन को वर्ष 2005 के ग्यानपीट पुरसकार हेतु आज़ी के दिन चुना गया था पुरसर NCB की टीम ने भारती सिंग के अंधेरे स्थित घर पर चाप मारा है, NCB की चाप मारी के दोरान कई संदिक दिपदार्थ भी मिले हैं, आपकी जानकारी के लिए आपको पता दे, NCB की एक टीम भारती सिंग के घर और दफ्तर में सर्च ऑपरेशन कर रही थी, भारती सि पर भारतीय टीम इन दुनों है, वही मात से पहले कंगारू और राउंडर मार्क्स स्टोईनिस ने अपनी रणीती की चर्जा की है, जिसके तहत मार्क्स ने कहा है कि विराट कोली मैदान में हर बार अपना शद प्रतिशद देते हैं और उनकी टीम भारती कप्तान की चुन शे माच में एडलेट में खेले जाने वाले शिरुवाती टेस्ट माच के बाद पेटर्निटी लीव पर भारत वापस लोटने वाले हैं। उन 60 मिनट पर समाप्त होगी मिली जानकारी के नुसार, फ्री स्ट्रीमिंग के अलावा आपको नेट्फिक्स की सभी इस्तो विधाएं भी मिलेंगी, निशुल स्ट्रीमिंग के वल दो दिन के लिए होगी, सबसे धिक संभावना होगी, कि आप फिल्म भी देख सकेंगे, जो भी देखते रहेंगे, जिसके बाद उमीद की जा रही है कि नेट्फिक्स पर इन दो दिनों में ज्यादर ट्राफिक देखी जा सकती है। जिसके तहट उन्हाने कहा कि बुखी मतर नितीश कुमार ने ट्रिपल सी पर कोई समझोता नहीं किया है। वधान सबास्यतर के बाद मंतरी मंडल का विस्तार करने पर विचारवे मर्श किया जा रहा है। हाला कि जो जनता के लिए सही होगा नितीश कुमार वही करेंगे। अब आईए जानते हैं सराफ़ बजार और प्रिट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफ़ बजार की बात करें तो सोने का भाव एकिस नमंबर को 22 कैरेट के लिए प्रतिश ग्राम 49,890 रुपय था वहीं 24 कैरेट के लिए प्रतिश ग्राम 50,890 रुपय था वहीं हमारे दोरा पुछे के सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कमेंट कर के दिया था उसके लिए आपका बहुत-बहुत धनिवाद आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है पुजा कुमारी अफिशर, नितेश कुश्वाह, अमर्जीत कुमार, सुरब शर्मा, राज выдinc TV कुमार, अदित राज, राज कुमार, रिषब कुमार, मनीष कुमार, राकेश कुमार, विकास कुमार, धीरज कुमार, संजीफ प्रि 잡아, कलपना प्रियदरशनी, धीर 28 कुमार, सोनु पासवान, शह ब الدीन, अंसारिया नील कुमार इसके लाव हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे रहे हैं मगर समय कि आभाव की कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बढ़ते हैं आज के सव करें और बिल आइकान दबाला ना भूले और अगर आपे वीडियो हमारा फेस्बुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और जादा जादा शेयर करें धन्यवाद